92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं यादों का इडियेट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन 3 दोस्तों हमारी कहानिया आप रेडियो के अलावा जब चाहें मोबाइल फोन पर ये नमबर डायल करके सुन सकते हैं 505-6677 याने 505-6677 दोस्तों जो कहानिया मैं आपको सुनाता हूँ वो लिखी होती है मेरी मंडली ने जिहां मुंबई, दिल्ली और भारत के कई शहरों में एक राइटर्स की मंडली है जिनको मैं ट्रेन करता हूँ दोस्तों मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ हिमान्शू सिंग की लिखी कहानी उलट पलट महबबत इस दुनिया में कुछ भी करना बंधू बस इसक बाजी के फैसले सोट समझ के लेना हमारा अपना कोई एक्सपीरिंस नहीं है बस जो देखा है वही बोल रहे है नाम तो हमारा रुपेसर तिवारी है पर खिसिया के लोग हमको रूपा भाया बोलते हैं वच्छ हमाई नाम पर हसने की आपको जरुरत नहीं क्योंकि ये कहानी हमाई नहीं है वलकि ये कहानी उस लड़के की है जो हमाई कपूर सहाब के बड़े से बंगले के छोटे से फलोर पे किराएदार बनके रहने आया था बताय जाता के कपूर सहाब ने पहले फैसला किया था कि अपना उपर वाला फिलोर सिर्फ लड़कियों को ही देंगे पर महीनों से खाली पड़ा फिलोर और उपर से उनके गाओं के पास से इस सहर में पढ़ने आये लड़के के आगे कपूर सहाब को अपना खुद से किया कमिटमेंट याद आ गया पर अपने आप से किये कमिट्मेंट के वो आगे किसी की सुने ना सुने अपने आपकी जरूर सुनते थे उन्होंने कमिट्मेंट भी तोड़ दिया और उस लड़की याने रोहित को रहने के लिए कमरा भी दे दिया हम भी कपूर साब के साथ ही काम करते थे वैसे तो सहाब हमको नौकर मानते थे पर महले के आसपास के सारे दुकंधारों को हमने एक कहा था कि हम कपूर सहाब के मनीजर हैं हमा काम भी तो ऐसा था किराइदार लाने से लेके उनसे किरायव असूली मकान की देखभाल उपर से कपूर सहाब का फढ़नेश फ्लोर, मतलब टीवी, फ्रीज, एसी, चूला, सब मालिक कई होना था इसलिए जब ये सारे उपकरण अपनी सेवाएं देना बंद कर देते थे तो भगवान विश्वकर्मा का नाम लेके हमी इन सब को चालू किया करते थे थोड़ा जुगार टेक्नालजी तो हम भी सीख के आए थे ना अपने अलावाद से तो बोली हुआ ना ये मनिजर वाला काम, रोहित रहने को तो अकेला आया था वहाँ पे बाद में जब उसके कालेज के दोस्त नीरच को कहीं सस्ता कमरा नहीं मिला तो कभी-कभी वो भी यहीं आके पसरने लगा दीरे-दीरे वो एक से दो और दो से चार हो गए ने-ने वो ऐसे नहीं, मिरा मतलब चार दोस्त आके उसी उपर की फ्लोर के कमरे में चाहे पीते थे कपूर साहब ने पहले तो रोहित को कोट मार्शल करने का मन बना लिया लेकिन रोहित को पैरी पोना करने का सौक था ना और कपूर साहब को दान बीर करन बनने का चारों को उस बंगले की सबसे उपर की छत वाली फ्लोर पे पाटी करने की जगे मिल गई थी जब रोहित बाबु अपने सामान को आड़ा तिर्चा करके ग्राउन फ्लोर से टाप फ्लोर पहुंचा ही रहे थे तो उसी शाम कपूर साब ने रोहित को अपनी फ्लोर पे खाने के लिए बुलाया था वहाँ खाना कम और समझाना जादा हुआ अगले दिन अपने सामान के लिए टेंपो खुद ले के आए न और लड़की से बाते शाते करना ठीक है पर यहाँ अगर घर के अंदर तुम्हाई कोई सहेली या कोई कजिन टाइप लड़की नजर आई न तो समझ ले न कि कपूर विला से तुम्हार रिस्ता खतम अगर कोई दिक्कत हो तो यह रूपा है ना उसको बता देना उस साम रोहित ने कपूर साहब की सारी सरतें सुनने के बाद हामी भरी और उपर निकली हम भी सामान सेट करवाने के लिए उनकी मदद करने उपर पहुँचे तो देखा कि वो लंपट कुछ आउर ही सेट करने क के लिए छट पर खड़ा है उसके दोस्त रोहित से इस बात पर मज़े ले रहे थे कि उसने जन्नत के ठीक सामने वाला फिलोड लिया है जन्नत यने लवली गर्ल्स हास्टेल दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली के सदस्य हिमानशू सिंग की लिखी कहानी उलट पलट महबबत इस कहानी में अब तक आपने सुना शेहर के कॉलेज में पढ़ने आये रोहित को कपूर विला के टॉप फ्लोर पे कमरा मिल जाता है कपूर साब का नौकर रूपेश्वर बताता है कि रोहित और उसके दोस्त सामने बने गर्ल्स हास्टेल को देखके कुछ जादा ही खुश हो गए थे अब आगे लवली गर्ल्स हास्टेल या ने यहां से सिर्फ एक किलोमेटर की दूरी पे बने कुईन विक्टोरिया कॉलेज की उन लड़कियों का आसिया ना जिनको कम नंबर होने की वज़े से कालेज का हास्टेल नहीं मिलता था चाम के पांच बज़े से जब तक सूरज दुनिया को गुड़ बाई नहीं बोल लेता था ना तब तक इस महले के बाजू के महले के उसके बाजू की कलोनी और शहर के पता नहीं काउन काउन से इलाकों के लड़के अपनी मोटर साइकल इस हास्टल के सामने से रोंदाते थ पर रोहित और उसके दोस्तों को IC NSP यानि 9 सुख प्राप्ति करने के लिए ना तो बाइक की जरूत थी और नहीं चक्काल लगाने की बस पचपण फुट का ही तो फासला था कपूर विला और लवली हास्टल में बस तो फिर क्या था साम के पांच बजे कपूर विला में भी जन्नत दर्सन का टाइम होता था और रोहित और उसके दोस्त यहां छट पे एक दम टाइम से पहुंच जाते रोहित को उसके दोस्त रोहित रौक स्टार बुलाते थे क्योंकि इस हीरो की मेहनत से चारों को सर के उपर छट और आखों के सामने बालकनी जो मिल गई थी रोहित भी अपने गाउं से सहर सिर्फ इसलिए आया था क्योंकि वो मानता था कि जिंदगी में कुछ करने के लिए चमतकार की आवस सकता होती है और चमतकार सिर्फ बड़े सहरों में होते ना बड़ी बड़ी मुटी मुटी किताब है सब को रोहित ने घोट के पी लिया था बता जाता है कि रोहित को उसकी माबाप ने अंग्रेजी के 26 अच्छर सिखाने के बाद जो पहला सब चिखाया था वो तीन अच्छरों का एक सब जानी आई ए है एस जाने आई ए एस था बास बच्पन चले के कालेश तक अपने माबाप के सपने को धोते धोते वो बड़ा तो हो गया था पर इस सपने को पाने की कमख़त दूरी ठोटी नहीं हो रहे थी लबली गल्स कॉलेज के टाप फेलोर पे एक ही कन्या का वास था हास्तल की किसी लड़की के नाम तो अब तक नहीं पता चल पाए थे पर चारों लड़के उनको मेरी वाली तेरी वाली कहके अलग-अलग पहचान लिया करते थे आपस में भी तय था कि इस मामले में कोई रोटेशन पालिसी नहीं चलेगी लेकिन सामने वाला हास्तल था कि इन चारों के हवाई हाई हेलो का जवाब तक देनक तयार नहीं था फिर एक इतवार जब लबली गल्स हास्तल के सारे तारों पे कपड़े ही कपड़े लड़के पड़े थे तब उनके बीच में से सामने टाप फलोर पे रहने वाली एक लड़की ने इधर खड़े रोहित को हाथ हिला के हाई के दिया दोस्तों रेडियो के अलावा आप हमारी कहानिया जब चाहे मोबाइल पर ये नमबर डायल करके सुन सकते हैं दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ अपने मंडली के सदश से हिमानशू सिंग के लिखी कहानी उलट बलट महबबत इस कहानी में अब तक आपने सुना कपूर विला के टॉप फ्लोर पे रहने वाले रोहित और उसके दोस्त सामने बने लवली गर्ल्स कॉलेज की बैलकनी में लड़कियों को देखते रहते थे एक दिन सामने वाली बैलकनी से ये लड़की ने रोहित को हाय बोल दिया उस त्यार बाइनर लेके पहुंच जाती और वहां जाके अपना ज्यान भाजने लग जाती ठाने से लेके महिला आयोग और तमाम एंजियों से लेके महिला मोर्चा में अपनी रूमा रानी का नाम चलता था ये रोहित को साइदी पता था कि जिस लड़की को वो दिल दे बैठा है दरसल वो एक ने एक दिन उसके दिल का कीमा बना के चखेगी न अब फिर भी उसके मूँद से वही निकलेगा जो वो दिन में करीब सव बार बोलती है दिस इस टू मेल शाविनी स्टिक एक दो बार हमने रूमा को उसके इस जहांकी मंडब के लिए टोका था तब से उसका हमारा 36 का अकड़ा हो गया था पिछले महीं ने कालनी के चौराहे पे हम नहीं मंदिर से लोटते बखत नवरात्री में रूमा से पूछ लिया था रूमा जी आज नवरात्री का ब्रत नहीं रखे है क्या आप नई रूपा भया मैंने नहीं रखा हम लड़का होके रखे हैं आप तो लड़की हैं आपको तो रखना ही चाहिए था ना हमने कहा बस आपकी इसी सोच को बदलने के लिए नहीं रखा समझ लो पास खड़े गिरेवाल साहब टीनू बारबर और हमाए गाउं का योगेस सब मिलके हस दिये थे हम पे उस दिन एक लड़की से उल्टा जवाब सुनने के बाद हमाए अंदर गुस्से का बीश पन अपने लगा था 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 से हम बे उस साम उस हिरोईन से क्या बोलते हैं बस जान गए कि भगवान राम चंदर ने इसको गलती से कन्या बना दिया बस फिर रूमा और रोहित की हवाई हाय बाजी तेज हो गई और अगले दो हपतों तक हम कागज की गेंदों को इस बालकनी से उस बालकनी और उस बालकन ने उनके कमरें पहुंचे तो उनको बोल दिया हमने रोध भाईया यह दामा भारी पढ़ेगा क्या मतलब अरे भाई जो सामने वाली के साथ चित्थियों का बाद्मिंटन खेल रहा हूं ना वो लड़की ठीक नहीं है पहले बता रहें आपको कभी आखों का एंगल डाउन भ भाई आप एक महिलावादी से महब्बत कर बाइठे हैं फैमिनेस्ट ओ यह तो अच्छा वाजो आपने बता दिया रूपी भाईया मैं अभी नारी सशक्ती करण पे तीन चार कविताएं कागज पे लिख के उसकी बालकनी में फेक देता हूं रोहित ने कहा एक और बार हमा च्छिठी में लिखके कागज की गेंद बनाके रोहित बाबू ने सामने वाली बालकनी में फैक दिया। इन कविताओं سے सामने वाली रूमा मैडम इतनी इंप्रेस हुई कि हमारे रोहित बाबू को अगली साम साथ बज़े अपनी बालकनी में काफी पी नेकाने होता दे मा और इत्वार की साम करीब साथ छटों को टापते टापते रोहित बाबू रूमा के कमरे के बाहर सामने वाले फ्लोर की बालकनी में पहुँच गए 92.7 बिग एफम पर आप सुन रहे हैं यादों का इडिट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सीजन 3 दोस्तों रेडियो के अलावा आप हमारी कहानिया जब चाहे मोबाइल पर ये नमबर डायल करके सुन सकते हैं 505-687-505-6677 दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली के सदस्य हिमानशू सिंग की लिखी कहानी उलट पलट महबबत इस कहानी में अब तक आपने सुना आमने सामने रहने वाले रोहित और रूमा एक दूसरे से इशारों में बात करते रहते हैं ये बात रूपा को पसंद नहीं है जो कपूर विला में किरायदारों की देख रेक करता है वो रोहित को जाके बता देता है कि रूमा मर्दों से नफरत करती है रोहित इस पर एक कविता लिख देता है जिससे इंप्रेस होके रूमा रोहित को मिलने के लिए बुला लेती है अब आगे रूमा के साथ इस बैलकनी वाली पहली डेट पे हम भी मौझूद थे नहीं नहीं साथ नहीं अपनी छट से सामने वाली छट देख रहे थे ना बाहर काफी पीते पीते जैसे ही उसने रूमा के कमरे का हाल देखा वो भव चक्का रह गया चार तरफ कपड़े पड़े थे फैले हुए एक टेबल पे कुछ खुली हुई किताबें थी वहीं खाना भी रखा था साथ रात का बचा हुआ होगा उसी टेबल के पास नीचे पुराने लिखे हुए कागा जो कुछ अगबार बिखरे पड़े थे रोहित ने देखते ही कहा ये तो देखके लगता है नहीं कि किसी लड़की का कमरा हो बिल्कुल लड़के के कमरों की तरह बिखरा हुआ है रोहित अपने कहे बेश्या पर वहां अपने दातों के बीच नीचे वाले होट को दबा के उसने रूमा माइडम को ये एहसास दिलवाने की काम्याब कोशिच जरूर कर ली थी सामने चिपके क्रिकेटर माइकल बेवन के पोस्टर को देखके रोहित ने पूछा तुम माइकल बेवन की फैन हो? कोई बेवन का फैन कैसे हो सकता है? 1999 में साथ अफरिका वर्सेस अस्ट्रेलिया के मैच में जब बेवन ने 108 रन मारे थे ना? तब से उसकी फैन हो? ओ, तुम क्रिकेट की भी इतनी नौलेज रखती हो? अच्छा बताओ, 1999 वर्ल कप में मैन ओफ दे सीरीज कौन था? लांस क्लूजनर, साथ अफरिका अपनी गलती फिर दोरा चुका है बोला, अब ये मत बोलना कि क्रिकेट पे सिर्फ लड़कों काई हख नहीं है अब ये बोलके उसने जट से सारी बोल दिया फिर एक किताब को हाथ में उठाते हुए रोहते कविता जोर से पढ़ने लगा तो सुनाते, सुनाते, बीच में एकदम रुख गया क्या हुआ, रूमा ने पूछा अरे, इस किताब में तो बिल्कुल वैसी कविता है जैसी मैंने तुमको भेजी थी बिल्कुल वैसी नहीं, बिल्कुल वही कागस पे कविता लिखे उसके नीचे अपना नाम लिख देने से कोई कविता अपनी नहीं हो जाती फिर भईया जैसर रोहत ने बताया कि दोनों ने मिलके चाए पी और बाहर गूमने निकल लिए बस फिर क्या था, महीने बीचने लगे, समय अपनी रफ्तार से बढ़ने लगा और रोहत के लिए कपूर विला और गल्स कालेज की बीच की दूरी कम होने लगी कालोनी की पार्क में, चौराहे पे बनी चाय की दुकान पे, कपूर विला के गेट के बाहर की पार्किंग में या तो रूमा रोहत के साथ नजर आने लगी, या रोहत रूमा के साथ लेकिन महीनों की इस दोस्ती से रोहत को दिक्कत इसले हो रही थी क्योंकि बो दोस्ती के इस ट्राल वर्जिन को छोड़ के अगले लेवल तक जाना चाहता था हाँ भाईया, प्यार के लेवल तक पर आसे की करने वाला जिगरा रोहत बाबू के पास था नहीं इसले वे रोज रोज बस इसी खाहिस में रूमा के साथ घुमता कि भाईया, आज नहीं तो कल रूमा, खुदा अपने प्यार का इजहार कर देगी याओक का दोस्तों, रेडियो के अलावा आप हमारी कहानियां जब चाहे मोबाइल पर ये नमबर डायल करके सुन सकते हैं 505-687-505-6677 दोस्तों, मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली के सदस्य हिमानशू सिंग के लिखी कहानी उलट पलट महबबत इस कहानी में अब तक आपने सुना आमने सामने रहने वाले रोहित और रूमा में दोस्ती हो जाती है और दोनों एक दूसरे से मिलने लगते हैं जो कपूर विला के नौकर रूपा भहिया को एकदम पसंद नहीं है रोहित रूमा से प्यार तो कर बैठता है लेकिन यही दूआ करता रहता है कि रूमा खुद ही उसका इजहार कर दे अब आगे जो रोहित से नहीं हो पा रहा था वो बस उसके अपने का इजहार था वो जो उसके बस में था और जो हमसे बरदास नहीं हो पा रहा था वो दोनों का करीब आना था जो कि हमाय बस में नहीं था कहनें फिल्मी है पर फिर भी ये सुपर हिट प्रेम कहानी का भिलन बनना हमाय माथे लिखा था इसलिए एक दिन साम को रोहिद के लिए उपर चाय लेके गए तो देखा कि भाई साब मोबाईल पर गेम खेल रहे हैं रोहिद भाई हमने बोला था ना मामला ठीक नहीं है हमने कहा क्या हुआ उसने कहा हुआ क्या इधर आप मोबाईल में कुट कुट कर रहे हैं और उधर वो रूमा साम को रोज जा रहे हैं मोटर साइकल चीखने मोटर साइकल समझ लए ना अगर आप अपनी मुहबत का सिरी से ना तो रूपेसर तिवारी से सिकायत मत कीजेगा है ना इक तो रोहिद ने चाय का कप जोर से भेग दिया और उसकी एक हरकत से हम जान गया है कि भाईया मर्द को दर्द हो गया है उस साम जब रूमा ने रोहिद को इवनिंग वाक पे पार्क में बुलवाया तो हालात पार्क के पीछे वाली बाउंडरी से उचक उचक के हम भी नजारा देखने पहुंच गये थे रूमा ने अपने बाइग में हाट डाला और कुछ देर की खोजबीन के बाद एक चाकलेट उसके सामने पेश कर दी फिर दुबारा बाइग से एक लाल गुलाब निकाल के रोह इतने कहा देखो तुम्हें अच्छा लगया बुरा पर सच तो यही कि चौकलेट लड़कियों के खाना की चीज़ है अब अगर मुझको पसंद भी आना तो मैं यह नहीं लेने वाला हूं और दूसरी बात यह कि प्रपोस करने की तुमकों क्या जरू हो थी यह काम मुझको करने दिया होता भई अरे कुछ तो लड़कों माला काम करने दिया होता रूमा बात सिंपल है मैं तुम्हें प्यार करता था पर तुम्हारे दिन रात की तरह लड़कियों का हाक लड़कियों का हाक वाली बातों से मैं इरिटेट हो गया हूं देख लो और सुन लो कि जो नि पहिला मोर्चा वाला राग जारी रखोगी या मेरे लिए सब छोड़ने की इमत रखती हो रोहित के उस मन भावन भासन पे अपने जवाब में रूमा ने उस साम कालनी के पार्क में रोहित से बस इतना ही कहा गुडबाय फुरेवर ये नमबर डायल करके सुन सकते हैं 505-687-505-6677 दोस्तों मैं आपको सुना रहा हूँ अपनी मंडली के सदस्य हिमानशू सिंग की लिखी कहानी उलट पलट महबबत इस कहानी में अब तक आपने सुना आमने सामने रहने वाले रोहित और रूमा हवाई हाई हेलो करते-करते एक दूसरे से प्यार कर बैठते है रूमा एक फेमिनिस्ट लड़की है जिसके चलते रोहित उसके प्रोपोजल को ठुकरा देता है और रूमा गुडबाय बोल के चली जाती है इससे सबसे ज़्यादा खुशी रूपेशर को होती है जो रोहित के कमरे की देखरेक करता है अब आगे हमाई मिन्नतों की वज़े से रोहित के साथ घटी इस दुरगटना के बाद रोहित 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 की प्रेम कहानी सुरू होने से पहले ही खतम होने की कगार पे आ गई थी साम को जब रोहित की मा का फून आया तो उन्होंने बताया कि रोहित की दूर की बहन को उसके ससराल वाले दहेच के लिए लगातार परिशान कर रहा है ये सुनके उसको गुसा आया पर फिर रोहित को अपनी रीती, समाच, इनके साथ चलने वाली बात याद आ गई वही जो उसने रूमा मैडम को समझाई थी अपनी इसी बात को याद करके वो मा से आगे कुछ कहने की हालत में तो था नहीं पर मा थी कि सहराय अपने होनहार, अकलमन, सुपत्तर से कुछ मदद की उमीद कर रही थी उस साम हमारे रोहित बाबू के नैनों से भी गंगा, जमुना बह लिये हमने उनसे कहा कि क्या लड़कियों किता है रो रहे हैं रोहित बाबू, तोलता हमें बचिल ला दिये रोता इंसान है रूपा भाईया, लड़का या लड़की के रोने जैसा क्या होता है उस साम रोहित बाबू ने हमको एक किर्केट की मैगजीन लाने को कहा हमने जब उनको कहीं से किर्केट खिलाडियों के तस्वीरों से पटी किताब लाके दी तो उसको लेके पहुँच गए फिर से लबली गर्ल्स हस्टेल इस बार बालकनी में नहीं, सी दे में गेट के बाहर रोहित बाबू ये इंतजार कर रहे थे कि रूमा जी काफी का मग हाथ में लेके बालकनी में आ जाए लबली गर्ड्स होस्टल के गेट पे जब रोहित बाबू ऊपर वाली फ्लोर की और नान स्टाप नजर गड़ाय थे तब एक भारी ब्रेक की आवाज के साथ उनके बगल में एक बाइक रुकी वो मोटरसाइकल रूमा चला रही थी हाँ क्या कहना बोलो रूमा ने पूछा रोहित ने क्रिकेट वाली मैक जीन रूमा के और बढ़ाते वे कहा क्रिकेट और बाइक पे सिर्फ लड़कों का अधिकार नहीं है मैं कल के लिए माफी मागने आया हूँ शायद तुम्हाई जरियाई सही पर मुझको ऐसास हो गया था कि दिन भर न जाने कितनी बार हम नहीं बोल रहे होते बलकि हमारे अंदर बैठा पुरुष बोल रहा होता है जो तैय कर चुका होता है कि कौन से काम लड़कों जैसा है और कौन से लड़कियों जैसा दिस जस्ट टू स्टेरोटाइप आम आम रियरी सॉरी साल है तीन सेकेंड हाँ बस इतने ही लगे उस कमभखत को भववें उपर करके रोहित की आखों में आखे डालके मुस्कुराते रहने में एह नहीं तो फिर एकदम रोहित से बोली वो चॉकलेट अभी भी बैग में रखी है मुस्कुरा के रोहित ने रूमा को किरकिट की मैगजीन दी और रूमा ने चॉकलेट इधर दोनों पिगली हुई चॉकलेट निगलने लगे और इधर हम अपना गुस्सा फिर रूमा मैडम ने जोड से बाइक को किक मार के स्टाट किया और वहां से चल दी नई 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 अकेले नई वो आगे बैठ के बाइक चला रही थी और पीछे बैठे थे हमाए रोहित बाबू हातों को फाइलाए हुए हवा में अपनी जुलफें लहराए हुए बिना किसी सरम के बस इत्तिसी थी यह कहानी हा नई तो